Good evening my dear friends, welcome to Legal Galaxy and myself Uma Mishra. तो आज finally all India bar exam complete हो गया और काफ़ी सारे student जो है इस exam में अपीयर हुए थे और सेंटर भी मेरे ख्याल से बहुत ही ज़्यादा नज़दीक था आप लोगों के, क्योंकि इस बार सेंटर काफ़ी जगह पड़ा हुआ था। अब हम बात करते हैं पेपर की, तो जहाँ तक क्वेश्चन की बात है तो उसमें इस बार का जो पेपर है वो पिछले बार के अपेक्षा काफ़ी ठीक था, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं था या बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं थे। अगर आप थोड़ा सा जो है कॉमन सेंस का यूज करते या थोड़ी सी आपकी अंडरस्टैंडिंग रहती तो काफ़ी क्वेश्चंस आप उसमें सॉल्व कर लेते। और बहुत सारे क्वेश्चन तो उसमें डायरेक्ट पूछे थे जो सेक्शन से रिलेटेड था या जो चैप्टर के से रिलेटेड था। हमने पहले आप लोग को एक बार बताया था अपने एक वीडियो में कि इसमें आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो सिंपली बेयर एक्ट्स का भी अगर आप लोग यूज करेंगे एग्जामिनेशन हॉल में तो भी आप अपना जो है पेपर क्वालिफाई कर लेंगे। ऐसा तो कुछ है नहीं कि इसमें मेरिट बननी है या कोई कट ऑफ जारी होगा, केवल क्वालिफाई करना है। तो उतने क्वेश्चंस तो आप बड़े आराम से कर सकते थे। और जो क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल बेस पर थे वो क्वेश्चन जो भी है वो भी बहुत सिंपल थे, उसको भी अगर एक दो बार आप ध्यान से क्वेश्चंस पढ़ते तो बहुत आसानी से आंसर कर लेते। हमने सारे क्वेश्चंस को देखा, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन थे। तो मेरे ख्याल से ऐसा कोई भी student नहीं होना चाहिए इस बार जो इस एग्ज़ाम को पास ना कर पाए या क्वालिफाई ना कर पाए, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं इस exam में इस बार अपीयर हुए थे जिनका ये कहना था कि वो दो या तीन बार से दे रहे हैं और वो ऑल इंडिया बार exam जो है वो पास नहीं कर पा रहे हैं। और अधिवक्ता बनने के लिए आप लोगों को ये exam पास करना हर हाल में ज़रूरी होता है। तो इसलिए आप लोग अपना जो भी करके आए हैं बहुत अच्छा होगा मेरे ख्याल से। अभी जल्दी इसका रिज़ल्ट भी जारी हो जाएगा, काफ़ी टाइम हो चुका था, वैसे भी exam डिले हो गया, तो रिज़ल्ट भी इसका जल्दी ही आएगा क्योंकि फिर नेक्स्ट सेशन का उनको exam करवाना होगा। तो जैसे भी exam के रिज़ल्ट का कोई अपडेट आता है या आंसर की का कुछ अपडेट होता है तो हम आप लोगों को ज़रूर बताएंगे। ओके, तब तक के लिए आप लोग अपना प्रैक्टिस जारी रखिए। बाकी और जो exam की तैयारी कर रहे हैं uttarakhand की या फिर झारखंड, हरियाणा की या राजस्थान की, तो आप लोग अपनी जो है प्रिपरेशन जारी रखिए। बाकी जो हमारा पुलिस एक्ट बचा हुआ है uttarakhand का, उसको भी हम लोग जल्दी ही कंप्लीट कर लेंगे। ठीक, okay, thanks to all and bye bye.